इस वीक जो मंडे नाइट Raw को रेटिंग्स मिली है वो सेम पिछले हफ्ते के मुकाबले हैं एंड जो सा पिछले हफ्ते मंडे नाइट Raw को रेटिंग मिली थी सेम वैसी रेटिंग है। मंडे नाइट Raw को रेटिंग मिली है 1.778 मिलियन व्यूअर, जो कि सेम पिछले हफ्ते भी थी। तो यहाँ पर ये फिलहाल कुछ इस हफ्ते की मंडे नाइट Raw की रेटिंग्स का अभी फिलहाल हाल है। देखते हैं मंडे नाइट Raw की कब रेटिंग जो है दो मिलियन के पार जाती है। बाकी गाइज आज Roman reigns को कंप्लीट हो चुके हैं पूरे चार सौ दिन as a W W E champion and Roman Reigns ने जो है चार सौ दिन पहले रेसलमेनिया थर्टी एट में जीती थी WWE title Brock Lesnar से। तो आज Roman Reigns को चार सौ दिन पूरे हो चुके हैं एंड अभी थर्टी फाइव यानी पैंतीस दिन Roman reigns दूर है सीएम पंक का रिकॉर्ड ब्रोक करने के लिए एंड सीएम पंक भी लॉन्गेस्ट wwe champion थे एंड डेफिनेटली Roman reigns इस रिकॉर्ड को भी ब्रोक कर ही देंगे। एंड ये फिलहाल Roman reigns के बारे में चीज़ें देखते हैं कितने in future Roman Reigns milestone touch करते हैं wwe में। बाकी Brock Lesnar and Cody Rhodes इसके अंदर एक बहुत बड़ी Stipulation ऐड हो सकती है एंड एस डब्ल्यू का रिपोर्ट करना है, wwe डिस्कस कर रही है कि एक ऐसा मैच हो नाइट ऑफ चैंपियंस में जिसके अंदर एक लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच हो, एक्सट्रीम रूल्स भी हो, नो डिस्क्वालिफिकेशन भी हो एंड इसके अंदर एम्बुलेंस भी लाया जाए। मतलब जो चीज़ें क्रिएटिव टीम को लगे वो सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड कर दो। कुछ ऐसा एक यूनिक सा अलग सा मैच wwe प्लान कर सकती है, ज़्यादा ट्रस्टेड अभी फिलहाल ये अपडेट नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है शायद एक ये भी थिंग हो सकती है कि wwe कुछ ऐसा भी मैच प्लान करे नाइट ऑफ चैंपियंस में, एक Stipulation ऐसे भी ऐड कर दे। तो देखते हैं क्या ये चीज़ होती है या फिर नहीं। बाकी कल wwe ने बहुत सीक्रेट रखा था brock Lesnar के रिटर्न को एंड Roman reigns के कंपेयर में brock Lesnar ने इन इस साल पूरे पेपर व्यूज़ में भी कम्पीट किया, मतलब जो भी अभी रिसेंट में हुए हैं। बाकी गाइस टाइटल चेंजेस की बात करते हैं तो टाइटल Raw Women's Championship अभी फिलहाल है बियांका बेलेयर के पास, लेकिन वो स्मैकडाउन में एंड स्मैकडाउन वुमेन्स टाइटल है रिया रिप्ले के पास जो कि Raw में है। तो गाइस यहाँ पर रेसलिंग ब्लॉग का कहना है कि अभी फिलहाल टाइटल में भी स्वैप हो सकते हैं या फिर नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन न्यू टाइटल्स के डिज़ाइन के बारे में अपडेट आई थी तो बताया जा रहा है कि अब ये चीज़ नहीं होगी, थोड़ी टाइम बाद ये फ्यूचर में चीज़ हो सकती है। लेकिन guys W W Australia, Germany, France and India के अंदर लाइव इवेंट करने वाली है अपना एक प्रीमियम लाइव इवेंट। बताया जा रहा है कि wwe इन तीन चार जगह के बारे में सोच रही है, जिसके अंदर मैंने कल वाली वीडियो में बताया कि ऑस्ट्रेलिया बहुत रूमर्ड है एंड बताया जा रहा है सेकेंड सितंबर यानी दो सितंबर को हमें ये इवेंट दिखा देने वाला है। तो देखते क्या होता है इंडिया के अंदर मे बी अगले साल हो सकता है, let's see. बाकी एक और चीज़ हो सकती है Kevin Owens and Seth freaking Rollins के थीम सॉन्ग के साथ एंड इसके अंदर कुछ लिरिक्स ऐड कर सकती है wwe, मतलब जो यहाँ पर जो लिरिक्स वगैरह रखते हैं तो उन्होंने यहाँ पर एक लिरिक्स वगैरह यहाँ पर डाले इनके म्यूजिक के अंदर एंड अभी फिलहाल देखते wwe क्या इसको एक्सेप्ट करती या फिर नहीं। Kevin Owens and Seth Rollins का नॉर्मल थीम है, लेकिन Kevin Owens का चेंज मेरे ख्याल से करना चाहिए, बाकी Seth Rollins का नहीं करना चाहिए क्योंकि Seth Rollins का जैसा क्राउड एंगेज होता है गाने में एंड जितना कमाल का लाउड में वो क्राउड गाना गाते हैं वो सच में एक क्रेजी रिएक्शन है Seth Rollins के लिए। बाकी खैर Summer Slam के बारे में फाइनल अपडेट है, इसके बारे में बात करते हैं। एंड गाइस Summer Slam के बारे में कुछ अभी फिलहाल गाइस स्पॉइलर कह लो या फिर कुछ अभी फ़िलहाल जो इसके बारे में रूमर्ड चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर से ये जो सारी चीज़ें हैं ये फ़िलहाल आ चुकी हैं।
अपने ज़ेरो न्यूज़ की ओर से। And according to Zero News यहाँ पर से ये कुछ फ़िलहाल चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ जो कि अभी फ़िलहाल जो है WWE शायद summer slam के अंदर हमें ये जो ये चीज़ें दिखाई दे सकती हैं। बाकी फ़िलहाल बताया जा रहा है summer slam के अंदर सॉरी रेसलिंग ब्लॉग की ओर से ट्वीट आया है उनके अकॉर्डिंग गंथर है वो यहाँ पर एज अ वॉक इन करने वाले हैं summer slam के अंदर as intercontinental champion. And साथ ही में बताया जा रहा है कि Cody Rhodes and Brock Lesnar का पार्ट थ्री होगा जो कि मैंने आपको कल वाले वीडियो में बताया था। साथ ही में Logan paul भी शेड्यूल है एक मैच के लिए जो कि वो एक मैच के अंदर कम्पीट करते हुए हमें दिखाई देंगे। साथ ही में बताया जा रहा है कि Bray Wyatt फिट होने वाले हैं तब तक एंड यहाँ पर से वो तब तक वापस आएंगे एंड वो summer slam के रोड जो हो गए यानी कि जो wwe summerslam होगा वहाँ का वो पार्ट होंगे। एंड बताया जा रहा है Alexa Bliss भी तब तक रिटर्न कर जाएगी WWE में। तो ये फिलहाल कुछ अपडेट है, देखते क्या कहना है रेसलिंग ब्लॉग का सही होता है या फिर नहीं। फिलहाल आज की वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।